एक और वहत्रिन मंद्र के डियन के साथ आपका इस वीडियो में स्वागत है से लिए दोस्तों इस गेट को कैसे कलग किया गया है इस वीडियो में देखते हैं दोस्तों जदि अब चनल पर पहली बार आये हैं तो चनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा क्योंकि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी गेट के उफर पहले प्राइमर की कोटिंग्स दी जा रही है उसके बाद इमल्सन इकोटिंग्स दी जा रही है अभी ब्राउन कलर की बेस कोट स्प्रे हो रही है देख सकते हो आप इस गेट का निर्मान ओडिशा की ब्रगर टेस्टिक जारवन ब्लोग में हो रहा है इसी में संवलस्ट याट के कलाकार लगे हो हैं अपनी कलाकारी दिखा रहे हैं अभी डिजाइन फर सेडो दी जा रही है ताकि डिजाइन की हाइस्ट और लोएस्ट पैंट अच्छे से नजर आ सके हैं अब देख सकते हो कितना बहत्री दिजाइन हुआ है इसवल जब कलर का फोसेसिंग खत्म हो जाएगा तब कितना अच्छा लगेगा ये गेट मुर्ती की कलर भी जारी है उसकी बस्तर पर कलर हो रहा है सेडो भी दी जह रही है एक सस्क्राइब तो बनता है दोस्तों हम आपके लिए इतने अच्छे अच्छे वीडियो लाते रहते हैं तो प्लित सब्सक्राइब हीजिए हमारी इस चैनल को सिप परवती जी की मूर्ती फर आँक की भेंटिंग हो रही है आप देख सकते हो अच्छे से अच्छे से ड़ी बसाब है यह जो आप देख रहे हो वीडियो में कार्थिका भगवान जी की मोर्ती है इसकी भी आँख के पेंटिंग की जा रही है गेट अब रेड़ी हो चुका है दोस्तों इसकी पेंटिंग हो चुकी है आप सामने के नजारे देख सकते हो कितना अच्छा लग रहा है साइड में जो पीलर है वो भी कितना अच्छा लग रहा है ब्राउन कलर की गेट उपर है निला गगन कितना अच्छा लग रहा है इसकी डिजाइन देखिए दोस्तों इसकी कलर देखिए कितना अच्छा डिजाइन किया गया है बहत सुंदर लग रहा है ये गेट सच्मूत बहत कारी-गरी की गई है इस गेट में आप जब भी जर्बन एरिया में आओ इस गेट को जरूर देख कर जाना क्योंकि इसकी बहतरी रिजाइन देखकर आपका मान भर जाएगा दुर्गा पुजा चालो हो गया है ये गेट का नाइट व्यू है आप देख सकते हो कितना अच्छा गोड़िया लाइटिंग किया गया है दुस्तों यदि आपको इस गेट की डियाइन अच्छा लगा तो हमारी चनल को लाइक सस्क्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा और हमारी इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाब फिर मिलेंगे एकर संदार नए वीडियो में थेंक्यू थेंक्यू